नमस्कार, आपका स्वागत है अलर्ट राजस्थान के इस बुलेटिन में। यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें। आइए रुक करते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। 25 सालों से तिलक नगर के नियमन के लिए चक्कर काट रहे कॉलोनी वासियों को कलेक्टर ने दिया जल्द निस्तारण का आश्वासन। गोगुंदा से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। गोगुंदा पिंडवाड़ा हाईवे पर मालवा चौराहे के समीप दो बाइकों में ज़बरदस्त भिड़ंत। हादसे में चार युवकों की दर्दनाक मौत। प्रशासन मेहरबान, तभी तो आठ बजे के बाद भी खुलेआम बिकती है शराब। और दलित महिला के साथ जालसाजी, आवंटित आवासीय भूखंड का फर्जी दस्तावेज़ बनाकर बाहुबली ने अपने नाम करवाए दस्तावेज़। अब खबरें विस्तार से। Udaipur के सब्सिडी सेंटर इलाके में स्थित तिलक नगर कॉलोनी के लोग अपने अधिकारों के लिए दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर हैं। 25 वर्ष पूर्व बनी कॉलोनी के नियमन के लिए कई लोगों ने यूआईटी में पैसा तक जमा करा दिया, लेकिन आज तक न्याय नहीं मिला है। यूआईटी ने भेदभावपूर्ण रवैया अपनाते हुए व्यक्ति विशेष को लाभ पहुँचाने का काम कर दिया, जिससे अब सौ भूखंडधारी परेशान हो रहे हैं। ऐसे में गुरुवार को तिलक नगर के लोग कलेक्टर की जनसुनवाई में पहुँचे और अपनी पीड़ा बताई। जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा ने भी अधिकारियों को तलब करते हुए जानकारी मांगी और समस्या के जल्द निस्तारण का आश्वासन दिया है। जानकारी के अनुसार तिलक नगर प्लानिंग 19 आराजियों का एक संयुक्त प्लान है, जिसमें कुल 112 प्लॉट हैं, जिसके नियमन के लिए यहाँ के रहवासी 25 सालों से न्याय के लिए यूआईटी के चक्कर काट रहे हैं। कॉलोनी वासियों ने जब न्यायालय की शरण ली तो यूआईटी सचिव अरुण कुमार हसीजा ने अपने स्थानांतरण से पूर्व एक पक्षीय फैसला करते हुए व्यक्ति विशेष को लाभ पहुँचा दिया। यूआईटी के इस फैसले से कॉलोनी के 100 परिवार प्रभावित हो रहे हैं। उन्नीस आराजियों के संयुक्त प्लान तिलक नगर में कुल 112 प्लॉट हैं। इसी प्लानिंग में बीजेपी के ex MLA doctor Shankar Bhanuda की तीन आराजियाँ भी शामिल है। इस प्लान का वर्ष उन्नीस सौ सतासी और 2004 में दो बार बंटवारा भी हुआ, जिस पर डॉक्टर शंकर भानुदा ने भी सहमति जताई। बाद में बीजेपी के ex MLA doctor Shankar Bhanuda की सहमति के बाद ही सभी भूखंडधारियों ने अपने स्तर पर मकानों का निर्माण किया। 2004 में यूआईटी ने नियमन की कार्रवाई शुरू की तो लेकिन उसे ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। इसी का फ़ायदा उठाकर डॉक्टर भानुदा ने 2005 में आपत्ति दर्ज करा दी। आपत्तियों के बाद 100 भूखंडधारियों ने न्यायालय की शरण भी ली। तिलक नगर के लोगों द्वारा लगाई गई रीट पिटीशन पर माननीय कोर्ट ने यूआईटी को दोनों पक्षों को सुनकर निर्णय लेने को कहा, लेकिन तत्कालीन यूआईटी सचिव अरुण कुमार हसीजा ने कॉलोनी वासियों को सुने बिना ही बीजेपी के एक्स एमएलए डॉक्टर भानुदा के पक्ष में फैसला सुना दिया।
न सिर्फ आयुक्त प्लान से तीन आराजियों को पृथक कर दिया, बल्कि डॉक्टर भानुदा की तीनों आराजियों की नब्बे की कार्रवाई शुरू कर दी। तिलक नगर के लोगों ने मुख्यमंत्री संपर्क पोर्टल पर शिकायतें की तो यूआईटी को नब्बे रोकनी पड़ी। बरसों से अपने भूखंड के नियमन के लिए यूआईटी और कोर्ट के चक्कर काट रहे लोगों ने गुरुवार को अपनी समस्या कलेक्टर के सामने रखी, जिस पर उन्होंने अधिकारियों को निर्देशित करते हुए कॉलोनी वासियों को जल्द निस्तारण का आश्वासन दिया है। गोगुंदा से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। गोगुंदा पिंडवाड़ा हाईवे पर मालवा चौराहे के समीप दो बाइकों में जबरदस्त भिड़ंत के कारण भीषण सड़क हादसा हो गया। हादसे में चार युवकों की दर्दनाक मौत हो गई। एक गंभीर घायल ने जिला अस्पताल ले जाते समय दम तोड़ दिया। युवक के शव को जिला अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया। हादसे की सूचना पर बेकरिया थानाधिकारी में जाब्ता मौके पर पहुंचा। पुलिस ने तीन शवों को बेकरिया हॉस्पिटल मोर्चरी में रखवाया। पुलिस ने सभी मृतकों के परिजनों को हादसे की जानकारी भी दी। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की। घटना के बाद बेकरिया हॉस्पिटल के बाहर अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। मालवा के चौराहे पर हुए दर्दनाक हादसे के बाद पुलिस जांच में यह सामने आया है कि दोनों बाइक की गति अधिक थी। गति अधिक होने से दोनों बाइक पर सवार चार लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। पुलिस की माने तो दोनों बाइक की गति तय सीमा से अधिक होने से दोनों बाइक के परखच्चे भी उड़ गए। इस हादसे में जान गंवाने वाले में से एक नाबालिग भी है। मौके पर इकट्ठा हुए लोगों ने बताया कि हादसे के कुछ समय के अंतराल में तीन लोगों ने दम तोड़ दिया था। सड़क हादसे के बाद पुलिस ने मृतकों के परिजनों को सूचना दी। इस पर परिजन बेकरिया के अस्पताल पहुंचे। यहां पर परिजनों की रिपोर्ट देने के बाद पुलिस ने एक दूसरे के खिलाफ केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस पता लगाने में जुटी हुई है कि दोनों बाइक चालक में किसकी गलती है या हादसा किस कारण से हुआ। Udaipur शहरी क्षेत्र में आठ बजे के बाद नगरवासियों को बेशक जरूरत का सामान, सब्जी, फल या दवाइयां मिले या ना मिले, लेकिन शराब के शौकीनों के लिए शराब के ठेके पर शराब अवश्य मिलेगी। शहरी क्षेत्र में जहां रात 10 बजे बाद व्यापारिक प्रतिबंध बंद हो जाते हों, लेकिन शहर में शराब के ठेके देर रात तक खुले रहते हैं। लोग भी शराब खरीदने के लिए रात के समय में शराब की दुकानों पर चले जाते हैं। ये शराब के ठेके ज्यादातर दुकानों के पीछे से गैरकानूनी तरीके से रात भर बेचे जाते हैं। पुलिस बेशक शहर के बाजारों में देर रात होने पर सायरन बजाकर दुकानदारों को अपनी दुकानें बंद कर घर जाने की बात कहती हो, जबकि ठेकों पर शराब पुलिस की नजरों के सामने बिकती है। ऐसा ही नजारा शहर के सविना गोवर्धन विलास सहित अन्य थाना क्षेत्र में नजर आ रहे हैं। कई दुकानें तो आबकारी के निर्धारित समय से पहले ही खोल दी जाती हैं। Udaipur जिले के शराब ठेकेदारों में प्रशासन का कोई खौफ नहीं है। जिस भूखंड का बेचान ही संभव नहीं है, उस भूखंड के फर्जी दस्तावेज दलित महिला और उसके परिवार को दिए जा रहे हैं। साथ ही दलित परिवार को जान से मारने की धमकियां भी दी जा रही है। दरअसल माजरा यह है कि एक दलित और असहाय वृद्धा का आवासीय भूखंड गांव के ही एक बाहुबली द्वारा हड़प लिया गया है। बाहुबली के प्रभाव में पुलिस भी कोई कार्रवाई नहीं कर रही है, जबकि वृद्धा कई बार पुलिस के समक्ष शिकायत कर चुकी है। यह मामला चित्तौड़ जिले के डूंगला थाना क्षेत्र का है। डूंगला निवासी लक्ष्मी पत्नी मांगेलाल खटीक 60 वर्ष की आयु में दर दर भटकने को मजबूर है।
गाँव के ही एक बाहुबली बाबूलाल पुत्र मोहनलाल सामर ने उसका आवासीय भूखंड हड़प लिया है। यह भूखंड जब ग्राम पंचायत ने लक्ष्मी को सिर छुपाने के लिए दिया था तो उसके साथ ही यह शर्त भी रखी थी कि लक्ष्मी इस भूखंड का बेचान नहीं कर पाएगी। लक्ष्मी एक माह पूर्व जब अपने भूखंड पर गई तो बाबूलाल वहाँ पहुँचा और उसको कहा कि तेरे भूखंड को तो मैंने खरीद लिया है। इसके साथ ही बाबूलाल ने दो स्टाम्प दिखाए जिस पर लक्ष्मी के भाई मदन से खरीदा बताया गया है, जबकि उक्त भूखंड का बेचान ही संभव नहीं है और न ही इसका स्थानांतरण हो सकता है। लक्ष्मी द्वारा जब बाबूलाल को ये सारी बातें बताई गई तो बाबूलाल ने कहा कि तू बुढ़िया मेरा क्या बिगाड़ लेगी और ज्यादा चूचा किया तो तुझे और तेरे अपाहिज पति को जान से मार दूँगा। इस संबंध में जब संबंधित थाने में लक्ष्मी द्वारा गुहार लगाई गई तो पुलिस ने भी कोई कार्रवाई नहीं की। अब लक्ष्मी भूखंड की मालिक होते हुए भी दर दर की ठोकरें खा रही है। लक्ष्मी का पति अपाहिज और लक्ष्मी चूड़ियाँ बेचकर घर का गुजारा कर रही है। इस संबंध में आज सुबह आईजी साहब को ज्ञापन सौंपकर लक्ष्मी द्वारा न्याय की गुहार लगाई गई।
मैं लक्ष्मी नाम है और माने ज़मीन में प्लॉट माने सरकारी मिले तो को वणी प्लॉट पर माने जावा आवा नहीं दी रो और मैं फटा नकोन वो उठवाई फेंकी देवे। कई अने माँ पुलिस में थाना में जावा तो मानी हुणवे नहीं कार्रवाई नहीं करे मिंडा पुलिस ने मोकली दे के मैंने इसको लक्ष्मी खटीकरण को बुलाओ यहाँ। कब्जा वाणिया बाबूलाल हमर।
आज आप यहाँ आए हो, क्या किया आपने?
क्या खास सात दिन में आपकी कार्रवाई हो जाएगी।
Udaipur के अंबामाता थाना क्षेत्र के साइफन चौराहे पर बुधवार देर रात एक युवक की हत्या के बाद परिजन शव का पोस्टमार्टम नहीं कराने पर अड़ गए। मुआवजा और आरोपी की गिरफ्तारी होने तक परिजनों ने मोर्चरी में पोस्टमार्टम नहीं करवाने और शव को लेने से इनकार कर दिया। करीब दो घंटे तक हंगामा और जिला कलेक्टर की समझाइश के बाद आक्रोशित परिजन माने। इसके बाद परिजनों को शव सुपुर्द कर दिया गया। मृतक कंस्ट्रक्शन साइट पर मजदूरी करता था। दरअसल बुधवार को साइफन चौराहे पर मनीष सरगरा ने डालू गमेती की सरेआम चाकू से गोदकर हत्या कर दी। इसके बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। दोनों में किस बात को लेकर झगड़ा था या हत्या का क्या कारण था, इसका पता नहीं चल पाया है। पुलिस ने देर रात शव मोर्चरी में रखवाया था। गुरुवार सुबह मोर्चरी पहुँचे समाजजनों का कहना था कि मृतक के तीन बच्चे हैं और वह घर में अकेला कमाने वाला था। ऐसे में परिवार का अब पालन पोषण करना बेहद मुश्किल है। परिजनों ने पोस्टमार्टम और शव लेने से इनकार कर दिया। इसके बाद आक्रोशित परिजन कलेक्ट्रेट पहुँचे और आरोपी की गिरफ्तारी की मांग की। पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि आरोपी को गुरुवार सुबह हिरासत में ले लिया है, उससे पूछताछ की जा रही है। इसके बाद जिला कलेक्टर ताराचंद मीणा ने भी परिजनों को नियमों के तहत मुआवजा दिलाने का आश्वासन दिलाया है। इसके बाद परिजन सहमत हुए और पोस्टमार्टम के बाद शव अंतिम संस्कार के लिए लेकर रवाना हुए।
साथ ही पुलिस की मौजूदगी में मृतक के शव का अंतिम संस्कार किया गया। Udaipur के हिरनमंगरी सेक्टर चार स्थित विद्या निकेतन स्कूल में आयोजित हो रहे राष्ट्रीय सेविका समिति के प्रारंभिक शिक्षा वर्ग शिविर का आज समापन हुआ। शिविर के समापन की पूर्व संध्या के मौके पर बुधवार को विद्या निकेतन स्कूल प्रांगण में प्राकट्य समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें प्रशिक्षण प्राप्त करने आई शिक्षार्थियों ने अपनी दक्षता का प्रदर्शन किया। 11 जून से शुरू हुआ यह प्रशिक्षण शिविर 16 जून तक चला, जिसमें Udaipur सहित आसपास के जिलों से आई 114 शिक्षार्थियों ने भाग लिया। शिविर में सभी शिक्षार्थी सुबह चार बजकर तीस मिनट पर उठकर जाती हैं और रात्रि दस बजे तक विभिन्न चरणों में उनके शारीरिक और बौद्धिक विकास के लिए प्रशिक्षण लेती हैं। साथ ही उन्हें आत्मरक्षा का भी प्रशिक्षण दिया गया।
वंदे मातरम। आज हमारा राष्ट्रीय सेविका समिति का प्रारंभिक शिक्षा वर्ग 16 जून को पूर्ण होने वाला है। उसके उपलक्ष्य में आज प्रत्यक्ष प्रात्यक्षिक प्रदर्शन का कार्यक्रम रखा गया। हमारा वर्ग 11 जून से शुरू हुआ 11 जून शाम से, और 16 जून सुबह उसका दीक्षांत समारोह रहेगा। इस वर्ग में सुबह पौने चार बजे से लेकर रात्रि 10 बजे तक एक नियमित दिनचर्या, तय दिनचर्या के अनुसार सभी सेविका बहनों ने भाग लिया है। यहाँ पे Udaipur की पचासी बहनें, डूंगरपुर की दो बहनें, सलूम्बर की पंद्रह बहनें, भीलवाड़ा से ग्यारह बहनें, जयपुर से एक बहन, नागौर से दो बहनें, चित्तौड़ से दो दो बहनें, इसी प्रकार से पूरे Rajasthan से बहनों ने भाग लिया। और यहाँ उनके शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक विकास के लिए अनेक छोटे-छोटे कार्यक्रम आयोजित किए गए, जिनके माध्यम से खेल-खेल के माध्यम से उनके बौद्धिक विकास, शारीरिक विकास किया गया। आज उस कार्यक्रम का सम, समापन समारोह है, प्रात्यक्षिक समारोह है। तो बच्चियों ने बहुत अच्छे से बहुत कुछ सीखा, जैसा कि अभी आप लोगों ने सभी ने देखा कि बच्चियों ने बहुत ही सुंदर प्रदर्शन यहाँ पे किया। धन्यवाद। भारत माता की जय।
आइए चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। 25 सालों से तिलक नगर के नियमन के लिए चक्कर काट रहे कॉलोनी वासियों को कलेक्टर ने दिया जल्द निस्तारण का आश्वासन। गोगुंदा से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। गोगुंदा पिंडवाड़ा हाईवे पर मालवा चौराहे के समीप दो बाइकों में जबरदस्त भिड़ंत, हादसे में चार युवकों की दर्दनाक मौत। प्रशासन मेहरबान, तभी तो आठ बजे के बाद भी खुलेआम बिकती है शराब। और दलित महिला के साथ जालसाजी, आवंटित आवासीय भूखंड का फर्जी दस्तावेज बनाकर बाहुबली ने अपने नाम करवाए दस्तावेज। अलर्ट राजस्थान के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत दिव्या को और बने रहिए चैनल Alert Rajasthan News के साथ। नमस्कार।